यही सारी फीलिंग्स जो है फ्रेंड प्लांट को एक लिविंग बीइंग के उसमें लेकर के आती है, कैटेगरी में लेकर के आती है। और प्लांट जिस प्रकार से हम महसूस करते हैं अपनी प्लांट की एनर्जी को, उसी प्रकार हमारा प्लांट भी महसूस करता है हमारी एनर्जी को और हमारी प्रेजेंट और एब्सेंस को दोनों को वो महसूस करता है। दो तीन दिन के टूर के बाद वापसी मेरे गार्डन में, और जब मैं गार्डन में गई तो मैंने देखा मेरे कई प्लांट जो है मुरझा से गए हैं। तो अब यही चीज़ें जो है हमें जो है सोचने पर मजबूर करती है कि किस प्रकार जो है हमारे प्लांट भी हमारी एब्सेंस और प्रेजेंस को जो है फील करते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं आशा, आपका स्वागत है Asha ki gardening में, मेरी खुशियों की बगिया में। तो आज मैं सारा नज़ारा आपको दिखाऊंगी अपने गार्डन का गार्डन का अपडेट मैं आपके साथ दूंगी अपने गार्डन का कि क्या-क्या किस प्रकार से जो है ग्रो हो रहा है मेरे गार्डन में, किस प्रकार हर चीज़ की ग्रोथ है। तो ये मेरी ब्रोकली और गोभी है जो अच्छे से जो है ग्रो हो रही है, और ये मेरा पालक, पालक भी अच्छे से ग्रो हो रहा है, और साथ ही में ये और ब्रोकली है मेरी। तो ब्रोकली और गोभी की तो भरमार है मेरी टेरेस पर। और ये देखिए मेरा एक चिली का प्लांट था जो कि मैं आसाम से लेके आई थी, और ये मेरे पुदीना, पुदीना भी अच्छा ही हो रहा है। और साथ ही में उगाए हैं मेरे मटर, और ये जो मेरे, मैंने जो भी मेरी छत पर मिट्टी बच गई थी वो मैंने जो है इन आटा बैग्स में भर करके और इन पर बो दी है मटर। और ये मेरी फ्रेश बीन, और ये मैंने आधे में डाल दी थी फिर से लॉन्ग बीन्स। तो लॉन्ग बीन्स तो एक ऐसी वेजिटेबल है फ्रेंड जो ऑल ओवर ईयर आपके गार्डन में चलती रहती है और बहुत अच्छी फ्रूटिंग आपको दे जाती है। तो फिर मैंने फिर से जो है लॉन्ग बीन्स डाल दी, जबकि आज मैं अभी आपके साथ लॉन्ग बीन्स की हार्वेस्टिंग कर रही हूँ। और ये देखिए लॉन्ग बीन्स तो मेरी बहुत ही अच्छे से हो रही है, और आज तो बम्पर हार्वेस्टिंग हुई है लॉन्ग बीन्स की, क्योंकि ये दो तीन दिन से हार्वेस्ट नहीं हुई। तो ये भी एक ऐसी वेजिटेबल है जिसको आपको डेली हार्वेस्ट करना पड़ता है, नहीं तो ये थोड़े दिन बाद जो है पुरानी हो जाती है, ख़राब हो जाती है। लेकिन ख़राब नहीं होती है, इसकी आप दाल के रूप में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हो कि इसके छिलके हटा करके इसके बीज को आप दाल के रूप में इस्तेमाल कर सकते हो। तो इस तरीके से फ्रेंड, और ये मेरा जो है टमाटर का प्लांट, और इस पर लगने लगे हैं फ्लावर। और ये मैंने कुछ ग्रो कर ली थी भिंडी, और बहुत अच्छी अभी ग्रोथ है इनकी भिंडी की। और साथ ही में मेरे लहसुन, और इसमें थोड़ा सा उगाए हैं पालक, और ये मेरी कस्तूरी मेथी, और ये लेट्यूस, लेट्यूस के साथ उगाया है एक टमाटर, और ये पालक फिर से, पालक मैंने काफ़ी सारे ग्रो बैग्स में बो दिया है कि पालक, क्योंकि जब बनाते हैं पालक की सब्ज़ी तो बहुत थोड़े से हो जाती है, तो ज़्यादा अगर ज़्यादा क्वांटिटी में निकालो तो वही वो सक्सेस हो पाते हैं। और ये मेरी फिर से गोभी और ब्रोकली, ये भी बहुत अच्छे से जो है चल रही हैं। और इसी में उगाए टमाटर, और ये वही मेरी मिर्ची पुरानी गोल गोल छोटी छोटी है ना। और ये मेरे फिर से ग्रो गोभी और ब्रोकली के प्लांट्स जो बहुत अच्छे से ग्रो हो रहे हैं।
और बस अब इंतज़ार है इन पर जो है फ्लावर का। और ये भी एक गोभी का प्लांट और ये मेरी कस्तूरी मेथी जो ठीक ठाक से ग्रो हो रही है। और ये मेरा हरा धनिया, ये भी अच्छे से ग्रो हो रहा है। और साथ ही में पालक। और देखिए आप पालक के मैं जिस तरीके से आपको बता रही थी, काफ़ी मैंने बोए हैं। और ये मूली मेरी तो मूली भी ठीक ठाक से ग्रो हो रही है। और ये मैंने लगा दिए थे स्ट्रॉबेरी की कटिंग और बहुत अच्छे से ये चल रही है। और साथ ही में लेमन और ये मैंने इसमें बो दी थी, ये मैंने छत पे क्यारी बना देती हूँ फ्रेंड सर्दियों में। और ये मेरी इसमें चल रही है धनिया धनिया उगाई है इसमें अच्छी खासी सी। और कुछ इसमें उगाई है चौलाई भाजी, लेकिन वो मैं हटा दूँगी, उन्हें मैं बढ़ने नहीं दूँगी, क्योंकि अगर वो बढ़ेंगी तो फिर वो धनिया को नहीं बढ़ने देंगी। तो इस तरीके से ये सारी जो है, अब इसमें थोड़ा सा जो देखिए एक दो दिन से वाटरिंग नहीं हुई है तो इसमें वाटरिंग करूँगी तो ये और अच्छे से खिल उठेंगी। और ये मेरी वही गोभी ब्रोकली कार्टन में जो मैंने आपके साथ रिपोर्ट करी थी, और इसमें मैंने कुछ लगा दिए थे राई के प्लांट। और ये देखिए ये भी, और ये देखिए फ्रेंड ये निकली है मेरी आज इतनी सारी जो है लॉन्ग बीन्स। और क्योंकि ये दो तीन दिन की दो तीन दिन पहले निकल जानी चाहिए थी तो ये निकली नहीं, तो ये इस तरीके से हो गई हैं। तो आज जो मैंने अभी जो थोड़े वैसे हैं तो वो मैं कल हार्वेस्ट करूँगी, क्योंकि अगर वो कल नहीं हार्वेस्ट करूँगी तो परसों तक ख़राब हो जाएँगे। तो बस कुछ इस तरीके से था फ्रेंड मेरा गार्डन अपडेट। तो होप सो आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और अगर वीडियो बहुत अच्छे लगे तो आगे तक भी ज़रूर शेयर करें फ्रेंड। गार्डन अपडेट तो बहुत लंबा था लेकिन पूरा नहीं दिखा पाई, नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर आपको पूरा दिखाऊंगी। Thank you, bye, happy gardening.